Hello students, welcome again. आज की अपनी इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे ripple up-down counter. ये वो काउंटर है जो अप और डाउन दोनों ही डायरेक्शन में अपनी काउंटिंग को कंटिन्यू रख सकता है। आज की वीडियो को समझने से पहले आप मेरे प्रीवियस वीडियो जिसमें मैंने ripple up counter और ripple down counter को बहुत डिटेल में डिस्कस किया, उन्हें ज़रूर से देखें ताकि आज के इस कॉन्सेप्ट को और इस सर्किट को आप अच्छे से समझ पाएँ। तो ripple up-down counter का मतलब ये कि इसमें ripple counter का बेसिक फंक्शन रहेगा जिसमें एक जो आपका Flip Flop है वो मास्टर क्लॉक से ड्रिवन होगा और rest of the flip flop जो है वो अपने प्रीवियस Flip Flop की स्टेट से क्लॉक की तरह ट्रिगर होंगे। ठीक है, अब up-down counter, तो ripple counter का मतलब ये कि एक Flip Flop की स्टेट दूसरे को क्लॉक की तरह ट्रिगर कर रही है, तो ये रिपल का एक सेलिएंट फीचर हो गया। अप डाउन it means ये अप अपवर्ड डायरेक्शन में भी काउंट कर सकता है, जिसमें ज़ीरो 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 के बाद में नेक्स्ट जो स्टेट है वो zero zero one, zero one zero इस तरह से मूव करेगा और वन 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 के बाद नेक्स्ट स्टेट अगेन ज़ीरो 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 आएगी। ठीक है, ये थ्री बिट काउंटर है इसलिए ज़ीरो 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 से वन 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 तक काउंट करेगा। अप काउंटर अपवर्ड डायरेक्शन में काउंट करते हुए वन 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 के बाद वापस ज़ीरो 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 पे मूव करता है और काउंटिंग को कंटिन्यू करता है। यही काउंटर अगर आपने डाउन कंट्रोल सिग्नल को या डाउन काउंटिंग के सिग्नल को आपने हाई किया तो ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में काउंट करने लगेगा और उस कंडीशन में वन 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 स्टेट के बाद में नेक्स्ट स्टेट जो है वो वन वन ज़ीरो, सेवन के बाद में सिक्स, सिक्स के बाद में फाइव और इस तरह से वो मूव करेगा और ज़ीरो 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 के बाद में नेक्स्ट स्टेट जो है वो वन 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 हो जाएगी। तो ये हमने डिटेल डायग्राम बना रखा है ripple up-down counter का। ठीक है, तो इसमें तीन Flip Flop हैं और इनकी आउटर स्टेट्स को आप सी, बी और ए का नोटेशन दे सकते हैं। ठीक है, ए, बी और सी। हमने अपने ripple counter के डिस्कशन में ये कंक्लूजन निकाला था कि जिस Flip Flop को मास्टर क्लॉक मिलेगी वो एलएसबी की तरह काम करेगा। ठीक है, A B and C, A B and C. Okay, तो सी एलएसबी होगी क्योंकि सी को क्लॉक मिल रही है और ये हर क्लॉक के साथ टॉगल करेगा। सभी Flip Flop के जे और के जो इनपुट्स हैं वो वीसीसी से प्लस वन से जोड़े गए हैं। It means J K flip flop toggle state में वर्क कर रहे हैं, जब भी क्लॉक मिलेगी इनको ये अपनी प्रीवियस स्टेट से टॉगल हो जाएंगे। यहाँ पे हमने अप काउंटर में पढ़ा था कि अगर एक Flip Flop का क्यू जो है वो अगर नेक्स्ट के लिए क्लॉक का काम करता है तो आपका जो फ्लिप, आपका जो Counters है वो अपवर्ड डायरेक्शन में काउंट करता है। एज वेल एज अगर हम डाउन Counters को क्विक रिवाइज करें तो उसमें क्यू बार जो है वो नेक्स्ट Flip Flop के लिए क्लॉक का काम करता है ना, नेक्स्ट Flip Flop के लिए क्लॉक का काम करता है। तो अगर हम अप के साथ क्यू को एंड करें और डाउन कंट्रोल सिग्नल के साथ क्यू बार को अगर हम एंड करें तो हम दोनों पर्पस जो है वो अचीव कर सकते हैं। यहाँ देखिए कि अगर आपने अप काउंट, इस पे अगर आपने हाई किया, what does it mean कि आप Counters को अपवर्ड डायरेक्शन में काउंटिंग करवाना चाहते हैं और Counters के स्टेट्स क्या आने चाहिए अप स्टेट में zero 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 one zero one zero zero one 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 zero zero one zero one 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 zero one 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 and again zero zero zero. ये अप Counters में आना चाहिए और इस कंडीशन में आपका क्यू जो है वो क्लॉक का काम करना चाहिए। तो देखिए जब अगर आपका अप काउंट हाई है तो क्यू, ये क्यू और ये अप काउंट, ये जो है ये दोनों एंड हो रहे हैं और इनका जो एंड प्रोडक्ट है ये इस फाइनल और GATE में जा रहा है जो कि नेक्स्ट Flip Flop के लिए क्लॉक का काम कर रहा है। तो यहाँ पे क्लॉक किससे मिल रही है? अगर आपने अप को, अप काउंट को हाई किया है तो क्यू जो है वो नेक्स्ट Flip Flop को क्लॉक दे रहा है और next flip flop negative edge triggered है तो जब भी सी वन से ज़ीरो जाएगा तो आपका बी टॉगल कर जाएगा। सिमिलरली जब बी वन से ज़ीरो जाएगा तो ए टॉगल कर जाएगा। ए को भी बी और अप काउंट इन दोनों से क्लॉक मिल रही है। इस एंड GATE में आपको हाई मिलेगा और ये आ, जो आपकी क्लॉक है वो क्यू क्यू से या क्यू सी क्यू बी से गवर्न हो गई, तो आपका अप काउंटिंग का जो पर्पस था वो अचीव हो गया। दूसरी तरफ अगर आपने डाउन काउंट पे हाई रखा, अगर आपने डाउन काउंट पे हाई रखा तो देखिए ये क्यू सी और ये डाउन, इनका एंड प्रोडक्ट जो है वो क्लॉक का काम कर रहा है। तो अब इसको जो क्लॉक मिल रही है नेक्स्ट Flip Flop को वो क्यू सी बार की तरह से मिल रही है। यहाँ पे आपका क्यू बार जो है वो क्लॉक का काम करेगा, जो कि ripple down counter का बेसिक कॉन्सेप्ट रहता है। तो क्यू सी बार आपको यहाँ पे डाउन काउंट के साथ एंड होके हाई जनरेट करता है और जब भी क्यू सी बार वन से ज़ीरो जाएगा आपका नेक्स्ट Flip Flop जो है वो ट्रिगर हो जाएगा और ये क्यू बी आपका टॉगल करेगा। सिमिलरली जब भी क्यू बी बार वन से ज़ीरो जाएगा तो आपका ए जो है वो टॉगल कर जाएगा। तो अगर अप हाई है तो क्यू जो है वो क्लॉक बना रहा है, और अगर डाउन काउंट हाई है तो क्यू बार जो है वो क्लॉक बना रहा है, और आपकी जो काउंटिंग सीक्वेंस है वो डाउन में कैसी रहेगी, one one one, one one zero, one zero one, one one sorry one zero zero, zero one one, zero one zero, zero zero one, zero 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 and one one one. Okay, seven six five ये रहेगा, और जीरो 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 के बाद नेक्स्ट स्टेट वन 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 होगी, यहाँ पे जीरो जीरो के बाद नेक्स्ट स्टेट जीरो जीरो वन होगी। तो ये डाउन काउंटर। तो आपके दोनों जो पर्पस थे कि एक ही सर्किट आपका अप काउंटर की तरह भी काम कर रहा है as well as down counter की तरह भी काम कर रहा है, और आप इसको दोनों मोड में ऑपरेट कर सकते हैं depending over the control signal. जिस भी कंट्रोल लाइन पे आप हाई देंगे उसी मोड में आपका काउंटर काम करने लगेगा। I hope ripple up down counter का कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। Keep learning, keep watching. Thank you.